नमस्कार आप देख रहे हैं दिव्य भारत और मैं भारत की वेटी क्रितिका विजे 24 आज आपसे बड़े व्यधित बन के साथ कुछ बात करने आए और बहुत विशे है बलातकार बलातका क्या घ्वनित करता है ये शब्द हमारे मानस की एक इस्तरे के प्रते किसे पुरुषकर जब्रण शारेरिक अठ्याचार या इससे भी कहीं ज्यादा कुछ ऐसा जिस पर देर तक और दूर तक सोचने की जरूरत है ना यह शब्द नया है ना यह प्रत्ति नया है हर बार पीडिता नहीं होती है और पशुता की सिमाव को लांग में वाला पुरुष नया होता है पिछले दिनों रजस्थान सहिक देश की कई हिस्सों से लगातार बलातकान की खटनाएं सामने आ रहे हैं उन खबरों ने क्या सचमुच हमारे मन मस्तिश्ट को विच्रित किया है बलातकान यह शब्द लिखते हुए पढ़ते हुए एक दर्द रिस्ता है मन की भी एक चितकार हुपती है आत्मा की कंद्राओं से कहा है स्वतंतर आज की से? कितनी स्वतंतर है आज की से? मन्चों से महिना स्वतंतरता का जब भोल पीटा जाता है तब मासूं बच्चियों से लेकर तमाम पिड़िताओं की आवाज कहा दब जाती है पताने जाने कितने वरगों और दर्दों में बटी औरतों की नजाने कितनी-कितनी पीडा है क्या भी किसी एक महिला दिवस या किसी भाषन की महताज है महिला कारुनों की एक लंबी सुची है जो उनके हक में खड़े शब्दों से मजबूत मगर अम्लिकरण के अभाव में बेबस, पीचारे और लाचार कहावते शुरू करें हम महिलाओं के हक की असली लड़ाए उसकी अपने लूटी जाती देह से, प्रताडित होते कोवल मन से, छले जाते अधिकारों से या निरंतर थोपी जा रहे दाइथ बात करते हैं राजस्थान की जो दुश्कर्व के मामलों में नंबर एक पर है राजस्थान में बढ़ते बलादकान के आकड़ों पर हम जरूर बात करेंगे लेकिन उससे पहने आगको ये बताना चाहते हूं कि राजस्थान में कुछ महीनों बात विदालसभा चुनाव होने जा रहे ऐसे में दोनों इपाटियां एक दूसरे पर खूब आरोप लगा रहे हैं ताकि उन आरोपों के बलबूते पर चुनाव जीत सके और अपनी राजनीती को कायम रख सके इसे बेच विदालसभा में कई मुद्दों पर विचान विमश्च किया जाता है अपनी बात रखी जाता है रखनी भी चाहिए डेश की विकास के लिए सलसुट से लेकर विदालसभा तक तमाम मुद्दों पर चर्चा होनी जरूरी भी लेकिन सबसे पहने आपको दिखाते हैं कि सलसदी कारेमंत्री शान्ति कुवार धरिवार नाम तो आपने सुना ही होगा यहां कॉंग्रेस सर्टान में मंत्री है और विदान सभा में अपनी बात रखते भी लेकिन सुनिए रधिस्तान में बढ़ती रेप मामलों में इन बहाशे ने क्या कुछ कहा आए दिखाते हैं आप यह हैं यह रजस्थान के मंतरी शांति कुमार धरी कि मोने रजस्थान विदानसभाने रजस्थान तक है और फिर अलइना कि अन्य नेता चाहा की नगाते कोई भी नजर आगा अब यह हमारी सरकाव जो महिलाओं के सुरक्षा की बात करते हैं जस प्रदेश की मंत्री बलादकार पर मर्दों का प्रदेश होने की बात करते हैं हालकि बाद में शांतिकोवान धारिवान ने अपनी बात को बदला और कहा कि में नारी का सम्मान करता हूं मेरी जुबान विसल गई थी कितना शर मिला जब नेता लोग इस तरह की बात करेंगे तो फिर राजस्थान में बलादकार के आकड़े बढ़ना भी लाज़मी है आईए रज़र डारते हैं इन सालों में बलादकार के बढ़ते हुई आकड़ों देश भर में दुशकर्म के मामलों में नमबर वन पर रहने वाली राजस्थान में एक और डराने वाला आकड़ा सामने आया है यहाँ 10 साल से कम उम्रे की बच्चियों के साथ दुशकर्म के केस 2.89 फीसदी बढ़े वही छोटी बच्चियों के साथ गैंगरेप की बारदात में भी इस साल 13.64 फीसदी की व्रत थी हाला कि पिछले साल के मुकाबले इस साल बहिनाओं के साथ हुई दुशकर्म की खटनाओं में 4.37 प्रतिशद की कम याई है लेकिन सबसे चिंताजनक और दराने वाली बात यह है कि बच्चियों के साथ दुशकर्म और गैंगरेप के मामले साल दर साल बढ़ती जा रहे जून 2023 तक प्रदेश में दस साल से कम उम्रे की बच्चियों के साथ दुशकर्म के 848 मामले सामने आए साल 2022 में आकराप 825 और साल 2021 में 694 था यानि साल दर साल मासूल बच्चियों के साथ दरिंद्गी की खटनाए बढ़ रहे हैं 2023 में बच्चियों के साथ दुशकर्म के मामले 2.89 पीसदी बढ़े तरेश में 2023 में महिलाओं के साथ दुशकर्ण के 2558 मामले सामने आए पिछले साल के मुकाबने इस साल ज्यादती के कैस में 4.87 क्रतीशित की कमी आए इस से पहले 2022 में 2230 और 2021 में 2021 मनलाओं के साथ दुशकर्ण हुआ चलिए और आपको बताते हैं कि राजस्थान की किन किनजलों में नावालिक बच्चियों को ज्यादा खत्रा बिकाले बिकाले रेंज में नावालिक बच्चियों के साथ दुशकर्ण की मामले सबसी ज्यादा 37.33 पड़े जोधपूर रेंज में 8.61 भरतपूर में 4.60 जैपूर रेंज में 3.20 और पोटा रेंज में 1.30 पीसदी का अजाफा हुआ है आपड़ों के नुसार इन रेंज में बच्चियों को ज्यादा खत्रा है जैपूर रेंज में महिलाओं के साथ रेब की खटनाई 7.84 प्रतिशन पड़ी है वहीं बीकाने रेंज में ये आकड़ा 4.78 फीसदी बाकी अन्य रेंज में दुशकर्ण के मामलों में कमी आए यह हम नहीं कह रहे हैं यहां राजस्तान पुलिस की रिपोर्ट के अनुसार भीए गए आकड़ राजस्तान में पिछले कुछ समय की अगर मैं बात करूँ आपको ये बताना जाती हूँ कि कहां कहां पर महिलाओं के साथ दरिंदगी की सारी घदिर पार की गए नमर एक पर जोधपूर में इंसानियत को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया यहां दरिंदों ने एक नावालिक के साथ रेप किया और उसके साथ ही की रोखने पर उसके साथ भी बारपी सबसे बड़ी बात यहां वारदार विध्या के मंदिन में की गए नावालिक के साथ चारो आरुप्यों नी जोधपूर इस्तित चैनारायन व्यास विशुविध्याले की होकी मैदान में गैंग रेप किया नमबर दो राजिस्थान के करोली जिने में गैंग रेप की बाद एक दलित लड़की को गोली मारी गए टेजाब से जलाकर उसे क्मोय में फेक दिया गया नमबर ती राजिस्थान के बिकालेन में दलित यूगती की रेप की बाद हत्या की गई नामजद आरुप्यों में दो फोलिस कॉस्टिबल का नाम भी शामिल नमबर चार राजिस्थान के राजसमल जिले में एक बालिकासी पाँच दिन तब गैंग रेप किया गया इसमें सरकारी कार्मिक ओटो चालक सहिद साथ हैवानों की कंदी कर्दू सामड़ आई थे नमबर पाँच राजिस्थान के दोलपूर जिले में 12 साल की नाबानिक किशोरी के साथ सावविक दुशकर्म का मामला समरे आया था और राजिस्थान के उद्यापूर के मामली कजबे में एक 9 साल की बच्ची के साथ हैवानियत की सारी हदे पार कर उसके 10 तुकडे कर दिये गए ये तमाम बनातकार की वह घटना हैं जो पिछले कुछ बहिनों में गुई और भी न जाने कितनी ही ऐसी वारदातें कितनी ही ऐसी बीटियों के साथ खुई मैं पूछना जाती हूँ कि क्यों पूरव सेनेकर पश्चिन तक हमारी बीटिया सुरक्षिक नहीं है गटना चाहे दिलनी में हो राजस्थान में हो मध्यप्रदेश में हो दर्ध उतना ही होता है मन उतना ही वेतित भी होता है देश में कोई ऐसा कानून तो होना चाहिए कि ऐसा फुक्रत्य करने से पहले कोई आदमी हजार बार सुच और यदि ऐसा नहीं हो सकता तो समधान की दिशा में पहल अब इस्त्री को ही करनी हूँ जिसे प्रकृती ने शक्ति का भी रूप दिया है अगर इस तेश का कानून अन्य देशों की कानून की तरह बलादकारियों को नपुन्सक बना देने का साहस नहीं दिखा सकता तो कम से गानुक इस्त्री को तो इतना ताक्रत्वत बनाए कि वह स्वयम जब बलादकारी को दंड दे और जब वह अत्याचारी को दंड दे तो उसके हिस्ते में आई कानूनी चार्ज का बानवीय द्रश्टी से मुल्यांगर लेकिन क्या ऐसा कभी हो सकेगा इसी सवाल के साथ मैं भारत की बेटी प्रितिका विजय चौबी साथ लेती हूँ आपसे इजाज़त नमस्का नेकिन सोचिए गाज़र